नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आपके चैनल गणित एंड GS में। दोस्तों हम कक्षा 8 की गणित लगा रहे हैं, प्रश्नावली संख्या 11.4। क्या कह रहा है पहला प्रश्न दोस्तों? कह रहा आपको एक बेलनाकार टैंक दिया हुआ है। ये देख रहे हैं आप टैंक दोस्तों, आमतौर पर घरों के ऊपर आप इस प्रकार के टैंक देख सकते हैं। आ, ये दोस्तों अलग अलग उसमें आते हैं, हम अभी बताते हैं। प्लास्टिक के टैंक रहते हैं दोस्तों, इसमें किसी में लिखा रहता है थ्री लेयर, फाइव लेयर, तो वो उतनी लेयर प्लास्टिक की रहती है दोस्तों। इस प्रकार के टैंक आप अवश्य ही देखे होंगे दोस्तों। अपने आसपास आप छतों पे एक बार नज़र दौड़ाइए। निम्नलिखित में से किस स्थिति में आप उसका पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करेंगे, ये स्थिति दी हुई है नीचे, और किस स्थिति में आप आयतन ज्ञात करेंगे दोस्तों। पहला है यह ज्ञात करने के लिए कि इसमें कितना पानी रखा जा सकता है। दोस्तों पानी का टैंक है ना ये, इसमें कितना पानी रखा जा सकता है, इसके लिए आप क्या निकालेंगे, इसका आयतन। ये किस प्रकार का दोस्तों, बेलनाकार है, बेलनाकार है लगभग लगभग। इसका आयतन निकाल लेंगे हम, जिससे हमें पता चल जाएगा। मान लेते हैं दोस्तों इसका आयतन आता है आ, मीटर क्यूब में, दस दस मीटर क्यूब आया गया दोस्तों, इसका इसका आयतन आ गया दस मीटर क्यूब, ठीक है, या दस ज़्यादा है दोस्तों, एक मीटर क्यूब मान लेते हैं। इसका आयतन आ गया दोस्तों एक मीटर क्यूब। क्या आप दोस्तों ऐसे टैंक ये आप देखेंगे, जब जब आप ऐसा टैंक देखेंगे दोस्तों तो इस पर लिखा रहेगा, इस पर लिखा होता है आमतौर पर इस प्रकार से आते हैं ये 300 लीटर, 300 लीटर या हिंदी में लीटर, इस प्रकार आते हैं दोस्तों 300 लीटर। या फिर और भी जो आप बोतल देखते हो, पेप्सी की बोतल को आप मीटर क्यूब या सेंटीमीटर क्यूब में थोड़ी आप बताते हैं, आप तो लीटर में बताते हैं, या फिर 500 लीटर, इस प्रकार से दोस्तों इन टंकियों पे लिखा रहता है। तो क्या मीटर क्यूब और लीटर में कोई रिश्ता है? क्या मीटर क्यूब और लीटर दोस्तों इसमें कोई नाता है? क्योंकि हमने तो आयतन निकाला और इससे हमें कितना पानी रखा जा सकता है क्या ये पता चल जाएगा। दोस्तों मैं आपको गूगल पे बताता हूँ कि एक मीटर क्यूब में कितना लीटर होता है, ये आपके आगे कक्षाओं के लिए भी बड़ा महत्वपूर्ण रहेगा। ये देखिए दोस्तों गूगल पे मैं डाल रहा हूँ मीटर क्यूब टू लीटर, ठीक है दोस्तों, ये आ गया, इस तरीके से बन के आ गया है। वॉल्यूम है ये दोस्तों, वॉल्यूम है ये। आप कुछ और भी करना चाहें तो एनर्जी, फ्रीक्वेंसी, लेंथ, मास, ये सब भी कर सकते हैं। ये लिखा है भी है यहाँ पे वॉल्यूम। और एक एक क्यूबिक मीटर, क्यूबिक मीटर यानी मीटर क्यूब दोस्तों, है ना, क्यूब, क्यूब यानी घन, यानी मीटर की पावर तीन। एक क्यूबिक मीटर में कितना लीटर, एक हजार लीटर। इसी प्रकार दोस्तों अगर हम दो, दो मीटर क्यूब कर दें तो दो हजार लीटर दोस्तों, आधा कर दें तो जीरो पॉइंट फाइव मीटर क्यूब यानी पाँच सौ लीटर, ठीक है दोस्तों।
आप आप ये अवश्य ही ध्यान रखें कि एक मीटर क्यूब बराबर एक हज़ार लीटर होता है। ठीक है दोस्तों, आइए देखते हैं अगले प्रश्न पे। आगे कह रहा है दोस्तों हमें, दूसरे में कह रहा है इसका प्लास्टर करने के लिए वांछित सीमेंट की बोरियों की संख्या। अगर दोस्तों इसका प्लास्टर करेंगे तो वो तो बाहर बाहर करते हैं ना प्लास्टर, प्लास्टर तो बाहर बाहर करते हैं दोस्तों। जो प्लास्टर है, प्लास्टर जो है, प्लास्टर के लिए दोस्तों आप क्षेत्रफल निकालेंगे इसका, पृष्ठीय क्षेत्रफल है ना, आयतन से मतलब नहीं है इसमें। कह रहा है इसमें भरे पानी से भरे जाने वाले छोटे टैंकों की संख्या अगर निकालनी हो, छोटे टैंक के कितने भर जाएंगे दोस्तों, इससे भरे पानी से भरे जाने वाले छोटे टैंकों की संख्या निकालनी हो तो दोस्तों ये ये बड़े टैंक का आयतन, बड़े टैंक का आयतन आप निकाल लें, आयतन, और उसको भाग कर दें छोटे टैंक से, छोटे टैंक के आयतन से। ठीक है दोस्तों, छोटे टैंक के जब आयतन से भाग करेंगे तो हमें मिलेगा कितने कितने टैंक भरे जा सकते हैं। मान लीजिए एक्स टैंक, एक्स टैंक भरे जा सकते हैं। तो बड़े टैंक का आयतन निकाल लीजिए और छोटे टैंक के आयतन से भाग दे दीजिए दोस्तों। ठीक है दोस्तों, आशा करते हैं आपको मजा आया होगा। धन्यवाद।